हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी को एक बार फिर आपके अपने YouTube channel exam ELITE ZONE में। आज हम लोग इस वीडियो में alp technician 2018 के पेपर को आज हम लोग इस वीडियो में सॉल्व करने वाले हैं, जो कि हमारा पेपर का डेट हुआ था 20 अगस्त 2018 का सेकेंड शिफ्ट का पेपर है। इसके हम लोग मैथ प्लस reasoning, मैथ और reasoning दोनों ही सेक्शन को सिर्फ और सिर्फ हम लोग एक ही वीडियो में कवर करेंगे। तो आपके लिए वीडियो काफी इंपॉर्टेंट है अगर आप alp या फिर टेक्नीशियन 2024 की प्रिपरेशन कर रहे हैं तो, क्योंकि हम लोग इस वीडियो में जितने भी क्वेश्चन पूछे गए हैं इसमें उस सभी को आपको हम एग्जाम ओरिएंटेड वे में सॉल्व करके बताएंगे और आपको इससे रिलेटेड अगर बेसिक क्लियर करने वाली सवाल होंगे तो वहां पर हम आपको बेसिक भी क्लियर करते चलेंगे। तो चलिए हम लोग शुरू करते हैं, पहले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। हमारा पहला सवाल मैथ का है। हम लोग इस वीडियो में सबसे पहले मैथ सेक्शन को सॉल्व करेंगे, उसके बाद reasoning वाले क्वेश्चन को सॉल्व करेंगे। देखिए, निम्न में से कौन सा आवर्ती दशमलव प्रदान करेगा? आवर्ती दशमलव का मतलब रेकरिंग डेसिमल कौन सा है? रेकरिंग डेसिमल का मतलब ये होगा, अगर किसी भी नंबर को अगर हम डिवाइड करते हैं, डिवाइड के क्रम में क्या होगा, एक डिफिनिट डेसिमल के बाद क्या होगा, एक सेम ही नंबर क्या होगा, डिवाइड करने के बाद आता रहे, वह क्या हो जाएगा, एक रेकरिंग डेसिमल होगा। मतलब कभी भी वह कटता नहीं है, ठीक है। तो वो क्या जाएगा, आपका रेकरिंग डेसिमल हो जाएगा। इसमें से चेक करना है आपको कौन सा रेकरिंग डेसिमल है। अगर एक ध्यान रखिएगा, अगर कोई भी फ्रैक्शन अगर बेस में क्या होगा, अगर टू का पावर एन मान लीजिए और फाइव का पावर एम, मतलब अगर बेस में फ्रैक्शन के हर में दो और पांच होगा तो वह क्या होगा, एक पॉइंट के बाद एक मतलब कि डिफिनिट पॉइंट के बाद क्या होगा, वह कट जाएगा, मतलब वह शांत डेसिमल होगा। मतलब इसको हम लोग इंग्लिश में बोले तो टर्मिनेटिंग डेसिमल कहलाएगा। तो मतलब टर्मिनेटिंग डेसिमल हुआ वह क्या हो जाएगा, रिकरिंग डेसिमल नहीं होगा। ध्यान दीजिएगा, जो डेसिमल टर्मिनेटिंग होगा मतलब शांत होगा, वह क्या हो जाएगा, रिकरिंग डेसिमल कभी भी नहीं हो सकता है। इसमें चेक कीजिए, देखिए पहले को छोड़ दीजिए, सेकंड को देखिए, सेकंड में क्या है, इक्कीस बट्टे साठ, इसको पहले आप तीन से काटिए तो कितना जाएगा सात, नीचे में कितना जाएगा बीस। देखिए अब अगर आप इसको सिंप्लीफाई कीजिएगा तो सात इंटू बीस को हम क्या लिख सकते हैं, पांच इंटू चार, मतलब दो का स्क्वायर इंटू पांच, मतलब दो और पांच है। इसका मतलब क्या होगा, अगर हम इसको डिवाइड करेंगे तो एक पॉइंट कुछ डेसिमल के बाद क्या होगा, यह कट जाएगा, मतलब यह शांत हो जाएगा, टर्मिनेटिंग डेसिमल होगा। इस तरह से क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर दो आपका रिकरिंग नहीं होगा। लेकिन ऑप्शन नंबर फर्स्ट में चेक कीजिएगा, देखिए काटिए इसको पहले तीन से, कितना जाएगा सात बट्टे तीस। अब अगर आप सात बट्टे तीस को क्या लिख सकते हैं, सात बट्टे तीस को क्या लिख सकते हैं हम लोग, तीन इंटू दो, छह इंटू पांच। देखिए दो पांच तो है लेकिन तीन भी है, इस कारण से क्या जाएगा, यह टर्मिनेटिंग नहीं होगा लेकिन यह रिकरिंग हो जाएगा, जो कि ऑप्शन नंबर एक आपका करेक्ट होगा। इस ऑप्शन तीन भी चेक कीजिएगा तो क्या जाएगा, टर्मिनेटिंग हो जाएगा। इस तरह से ऑप्शन थ्री भी आपका हो जाएगा एलिमिनेट। देखिए सेकंड क्वेश्चन में कहा गया है कि इसको साधारण भिन्न के रूप में आपको लिखना है। तो देखिए क्या कहा गया है, जीरो पॉइंट टू फाइव और उसके बाद जीरो पॉइंट टू है, फोर फाइव, फोर फाइव पे क्या है आपको रिकरिंग है, इसको आप सिंपलेस्ट फॉर्म में आपको लिखना है। तो सबसे पहले क्या करते हैं, देखिए डेसिमल के बाद जो भी नंबर दिया हुआ है उसको हम लोग लिख नोट करेंगे। देखिए कितना है तो दो सौ पैंतालीस लिख लेंगे।
दो सौ पैंतालीस हो गया। फिर करेंगे हम लोग माइनस, माइनस किससे करेंगे, जिस नंबर पे रेकरिंग नहीं है, कौन से नंबर पर रेकरिंग नहीं है तो जीरो, दो पे रेकरिंग, तो दो इसमें हो जाएगा माइनस। डिवाइडेड बाय, डिवाइड किससे करते हैं तो जित-, जितने भी नंबर पे रेकरिंग है उतने नाइन लिखेंगे, तो नाइन, दो नंबर पे रेकरिंग है फोर फाइव है तो दो को नाइन आ जाएगा। अब जितने भी नंबर पे रेकरिंग नहीं है उतना जीरो आ जाएगा। क्लियर है, जितने भी नंबर पे डेसिमल पर देखिए कितना है जीरो और दो है, दो नंबर पे क्या है रेकरिंग नहीं है, उतना जीरो इस पे आ जाएगा। सिंपल है, इसको आप सॉल्व कर लीजिए, कितना जाएगा दो सौ तैंतालीस, टू फोर्टी थ्री डिवाइडेड बाई कितना जाएगा नाइनटी नाइन हंड्रेड। देखिए इसको काटिए, छः नौ नौ से काट रहा है तो नौ दूनी अट्ठारह, नौ सात तिरसठ, नौ से काटिए ग्यारह नंबर कितना जाएगा निन्यानवे, मतलब सत्ताईस बट्टे कितना जाएगा ग्यारह सौ। ऑप्शन नंबर दो आपका करेक्ट होगा। देखिए क्वेश्चन नंबर तीन को कहा गया है A square plus A X plus B को जब एक्स माइनस फोर द्वारा विभाजित किया जाता है तो क्या है बत्तीस शेष बचता है, और X square plus B X plus A को जब एक्स माइनस चार से विभाजित किया जाता है शेषफल कितना बचता है पैंतीस बचता है, तो ए प्लस बी का मान क्या होगा आपको वो बताना है। तो देखिए सबसे पहले देखिए आप, अगर हम इसको x माइनस फोर से विभाजित करेंगे मतलब x minus four is equal to zero करेंगे, मतलब x की वैल्यू कितना जाएगा x माइनस फोर से विभाजित करने का मतलब क्या होगा, इसको हम जीरो के बराबर करेंगे, x की वैल्यू कितना जाएगा आपका चार। अगर x की वैल्यू चार आ रहा है, इस चार को इसमें पुट करेंगे तो क्या जाएगा हमारा जो रिमाइंडर आ जाएगा वो आ जाएगा। रिमाइंडर कितना है तो बत्तीस के बराबर होगा, तो x की वैल्यू इसमें चार पुट कीजिए, कितना जाएगा सोलह प्लस चार x plus B is equal to ये है बत्तीस के बराबर है। मतलब आप इसको सिंप्लीफाई कीजिएगा तो ये फोर ए है तो क्या जाएगा आपका four A plus B is equal to बत्तीस माइनस सोलह कितना जाएगा सोलह। एक इक्वेशन आपको यहाँ से बन जाएगा। नेक्स्ट में देखिए अगर हम इस इक्वेशन को अगर x माइनस फोर से विभाजित करते हैं तो कितना आएगा शेषफल पैंतीस आएगा, मतलब इसमें हम इसको पुट कर लेंगे। तो यहाँ पर कितना जाएगा फोर बी, डायरेक्ट हम लिख सकते हैं इसको four B plus A is equal to कितना होगा पैंतीस माइनस यहाँ कितना जाएगा सोलह, पैंतीस माइनस सोलह कितना जाएगा उन्नीस। आपको क्या निकालना है ए प्लस बी का वैल्यू। अब यहाँ से आपको सॉल्व करके ए और बी का वैल्यू निकालना होगा। देखिए इसको आप चार से मल्टीप्लाई कर लीजिए, चार से मल्टीप्लाई करके इसको माइनस कर लेंगे तो आपका आंसर आ जाएगा। ए फोर ए फोर हो जाएगा कैंसिल, तो देखिए फोर ए फोर हो जाएगा कैंसिल, ये कितना जाएगा आपका सोलह बी माइनस सोलह बी माइनस बी मतलब कितना जाएगा आपका पंद्रह बी is equal to ये कितना जाएगा छिहत्तर, छिहत्तर माइनस सोलह कितना जाएगा साठ, मतलब आपको यहाँ से बी का वैल्यू आ जाएगा आपका चार। ठीक है, बी का वैल्यू आपका आ जाएगा चार। अब जब बी का वैल्यू चार आ गया तो ए का वैल्यू आप निकाल लीजिए। देखिए बी का वैल्यू चार है तो ये कितना जाएगा four A plus B equal to सोलह दिया हुआ है, मतलब बी चल जाएगा तो माइनस में, तो मतलब फोर ए का वैल्यू कितना जाएगा बारह, तो ए का वैल्यू आपका आ जाएगा कितना यहाँ से तीन, ए का वैल्यू आ जाएगा तीन। आपको निकालना है ए प्लस बी का वैल्यू, ए प्लस बी का वैल्यू कितना होगा चार प्लस तीन कितना जाएगा सात, जो कि ऑप्शन नंबर दो आपका करेक्ट होगा। एक आपको गलत दिया हुआ है, ऑप्शन नंबर दो आपका। देखिए बहुत ही सिंपल सवाल है, बच्चों वाला सवाल कहा गया है पांच बट्टे आठ और आठ बट्टे पांच का योग किसके बराबर है वो आपको बताना है। मतलब आपको सिंपल सम है, मतलब भिन्न का जोड़ है, पांच बट्टे आठ प्लस आठ बट्टे पांच इज इक्वल टू कितना होगा, तो आप देखिए सिंपल एलसीएम ले लीजिए, चालीस हो जाएगा, पच्चीस प्लस चौसठ एट्टी नाइन बट्टे चालीस, ऑप्शन नंबर आपका चार करेक्ट होगा। देखिए अगले सवाल में कहा गया है यदि किसी घन के किनारे को तीन सेंटीमीटर से बढ़ा दिया जाता है तो उसका आयतन कितना है, छह सौ सत्तावन घन सेंटीमीटर बढ़ जाएगा। तो घन के प्रत्येक किनारे की मूल लंबाई कितनी है? अगर हम मान लेते हैं मूल लंबाई हमारा x है, ठीक है। अब और कहा गया है अगर x है पहले, अगर हम इसमें तीन सेंटीमीटर बढ़ाते हैं तो x प्लस थ्री हो जाएगा। तब कहा गया इसके आयतन का जो अंतर होगा छह सौ सत्तावन सेंटीमीटर घन बढ़ जाता है। तो अंतर कितना है, छह सौ सत्तावन सेंटीमीटर घन सेंटीमीटर का है। तो देखिए घन का आयतन कितना होता है, भुजा का क्यूब, मतलब x प्लस तीन का क्यूब, ये हो जाएगा आयतन माइनस एक्स क्यूब। इसका वैल्यू आपको कितना दिया है, छह सौ सत्तावन दिया हुआ है। एक तरीका इसको आप सिंपल से सॉल्व कीजिए, माइनस कीजिए, उसके बाद एक्स का वैल्यू निकालिए। एक तरीका आपके पास क्या है कि एग्जाम में बैठे हुए हैं तो आप सीधा सीधा ऑप्शन को पुट कीजिए और आंसर आप निकालिए। देखिए अगर हम अगर इस मूल भुजा की लंबाई अगर छह सेंटीमीटर होता तो कितना हो जाएगा, छह प्लस नौ, नौ का क्यूब माइनस छह का क्यूब। नौ का क्यूब में छह का क्यूब का मतलब नौ का क्यूब कितना होता है आपका सात सौ उनतीस और छह का क्यूब होता है दो सौ सोलह। इस दोनों को माइनस करने पर आपका पांच सौ सत्तावन आ रहा है। देखिए तो क्या होगा, देखिए पांच सौ उनतीस माइनस दो सौ सोलह कीजिए तो क्या होगा, देखिए नौ में छह जाएगा तो हो जाएगा तीन, तो आपका ये आपका नहीं आ रहा है, मतलब आपका ऑप्शन नंबर एक हो जाएगा एलिमिनेट। आपका ये गलत आंसर दिया हुआ है। ऑप्शन नंबर दो को देखिएगा तो कितना हो जाएगा, नौ प्लस तीन मतलब बारह का क्यूब माइनस नौ का क्यूब, छह सौ सत्तावन आएगा तो नहीं आएगा। देखिए बारह क्यूब कितना होता है, सत्रह सौ अट्ठाईस, सत्रह सौ अट्ठाईस माइनस नौ क्यूब कितना सात सौ उनतीस, तो नौ देखिए अट्ठारह माइनस नौ हो जाएगा। देखिए डायरेक्ट आप यूनिट डिजिट को ही माइनस करके आप चेक कर लीजिए आंसर सेटिस्फाई कर रहा है कि नहीं कर रहा है। आपको क्यूब नहीं भी आया तो सीधा देखिए दो बारह है, बारह क्यूब करेंगे तो यूनिट डिजिट आपको आठ ही आएगा, तो आठ माइनस और नौ क्यूब करेंगे यूनिट कितना जाएगा, नौ आएगा, तो आठ माइनस नौ माइनस कीजिए मतलब अठारह माइनस नौ हो जाएगा तो नौ आएगा। और यूनिट यहाँ पर यूनिट कितना है सात है। इस तरह से ऑप्शन नंबर दो भी एलिमेंट हो जाएगा, ऑप्शन नंबर तीन भी हो जाएगा एलिमेंट। ऑप्शन नंबर चार देखिएगा सात दिया यहाँ पर, तो सात मतलब कितना होगा दस, सात प्लस तीन दस हो जाएगा, माइनस सात का क्यूब। देखिए एक हजार में से तीन सौ तैंतालीस आपको करना है माइनस, तो कितना हो जाएगा सात छह सौ संतावन आपका जाएगा। ऑप्शन नंबर चार आपका करेक्ट होगा। मतलब अगर भुजा सात सेंटीमीटर है तो मतलब प्रत्येक जो घन के मूल भुजा की लंबाई कितना हो जाएगा, सात सेंटीमीटर होगा। देखिए अगले सवाल में कहा गया है दो व्यक्ति ए और बी की आयु में क्या है सोलह वर्ष का अंतर है। अब कहा गया छह वर्ष पहले बड़े व्यक्ति की आयु छोटे व्यक्ति की आयु क्या है तिगुनी होती है। मतलब देखिए हम अगर छह वर्ष पहले की बात किया जा रहा है, जो बड़े व्यक्ति की आयु एक्स है, सॉरी कहा अगर बड़े व्यक्ति की आयु छोटे व्यक्ति की आयु से तिगुनी, अगर छोटे व्यक्ति की आयु क्या जो छोटे व्यक्ति है उसकी अगर आयु एक्स है तो बड़े व्यक्ति की आयु कितना हो जाएगा थ्री एक्स होगा। अब कहा गया है, अब देखिए तीन साल बाद हो या फिर तीन साल पहले हो या फिर छह साल पहले छह साल बाद होगा, आयु का जो अंतर होगा दो व्यक्ति के बीच हमेशा क्या होगा वह बराबर होगा। मतलब अगर राम की आयु अगर अट्ठारह साल अभी है और श्याम की आयु अगर चौबीस साल है, ठीक है, तो दोनों का आयु का अंतर कितने का है छह वर्ष का। आज से अगर हम पंद्रह साल बाद दोनों की आयु का अंतर भी अगर पूछा जाए तो कितना जाएगा वह उतना ही होगा। अंतर कितना होगा छह साल अभी है तो फ्यूचर में भी छह साल का ही अंतर रहेगा। तो इस चीज को ध्यान रखना है। तो देखिए तो का, क्या कहा गया है दोनों का सोलह वर्ष का अंतर है, दो व्यक्ति का आयु का अंतर कितना है सोलह, मतलब three x minus two x equal to कितना दे दिया है सोलह, मतलब टू एक्स वैल्यू कितना जाएगा आपका सोलह, एक्स वैल्यू कितना जाएगा आठ, मतलब छोटे वाले व्यक्ति की आयु आठ वर्ष, बड़े वाले व्यक्ति का आयु कितना जाएगा चौबीस वर्ष।
लेकिन कब ये छह वर्ष पहले की है। हमसे क्या पूछा गया, ए और बी की आयु, ए और बी में से कम आयु वाले व्यक्ति की आयु कितनी है। कम आयु वाले व्यक्ति कौन है, एक्स है, इसकी आयु कितनी है, आठ वर्ष। कब, छह वर्ष पहले। तो अभी कितनी आयु होगी, तो आठ प्लस छह वर्ष जाएगा, मतलब चौदह वर्ष होगा, जो कि ऑप्शन नंबर तीन दिया है, ऑप्शन नंबर तीन आपका करेक्ट होगा। देखिए इस क्वेश्चन को हम लोगों ने सॉल्व कर लिया है। देखिए नेक्स्ट सवाल में कहा गया है टू टू हंड्रेड फिफ्टी सिक्स के कितने गुणनखंड क्या है, पूर्ण वर्ग है। तो देखिए सबसे पहले क्या करना है, ट्रिक हम बताते हैं आपको। दो सौ छप्पन को क्या है, अभाज्य गुणनखंड कीजिएगा तो कितना हो जाएगा, दो का पावर आठ हो जाएगा। ठीक है, आपसे क्या पूछा, दो पावर आठ को क्या करेंगे, दो छप्पन के बराबर होता है, अब दो का पावर आठ हो जाएगा ये। अब कहा गया है कितने पूर्ण वर्ग हैं इसके गुणनखंड के, कितने पूर्ण वर्ग। देखिए तो जो पावर होगा उसका करेंगे हम लोग, पावर को दो से डिवाइड कर लेंगे और इसमें एक ऐड कर देंगे, जो आंसर आएगा वही क्या होगा, उतने ही उसके गुणनखंड होंगे, मतलब चार प्लस एक कितना हो जाएगा, पांच। पांच आपका करेक्ट आंसर होगा, ऑप्शन नंबर चार आपका करेक्ट होगा। लेकिन अगर आपको ये ट्रिक नहीं पता है तो कैसे सॉल्व करेंगे, दो सौ छप्पन का देखिए आप गुणनखंड निकालिए, कौन कौन से गुणनखंड क्या है, पूर्ण वर्ग होगा। देखिए सबसे पहले तो क्या है, कोई भी नंबर का गुणनखंड क्या होता है, एक होता है, सभी का गुणनखंड क्या है, एक होता है, एक को एक पूर्ण वर्ग है, एक हो जाएगा। उसके बाद देखिए चार हो जाएगा एक, चार इसका गुणनखंड है। उसके बाद क्या हो जाएगा आपका सोलह, ठीक है। उसके बाद देखिए चौसठ भी होगा और सेम नंबर दो सौ छप्पन भी एक गुणनखंड खुद का है, ठीक है। तो मतलब एक चार एक हो गया, दो सौ छप्पन पांचवा नंबर हो जाएगा, मतलब पांच क्या है, दो सौ छप्पन के पूर्ण गुणनखंड है जो कि पूर्ण वर्ग है। ऑप्शन नंबर चार आपका करेक्ट होगा। देखिए अगले सवाल में कहा गया है ए और बी किसी कार्य को बीस दिन में समाप्त कर सकते हैं। देखिए ए और बी किसी भी काम को बीस दिन में कंप्लीट कर लेता है। आगे देखिए कहा गया बी और सी मिलकर के तीस दिन में, देखिए बी और सी काम को तीस दिन में कर लेता है, जबकि सी और ए मिलकर के चौबीस दिन में समाप्त करते हैं। सी प्लस ए मिलकर के काम को चौंतीस दिन में, सॉरी चौबीस दिन में समाप्त करते हैं। तो कहा गया बी और सी प्रत्येक अलग अलग कितने दिन में कार्य को समाप्त करेंगे। तो देखिए आपको सबसे पहले सभी कर लेना है आपको एलसीएम। एलसीएम कितना हो जाएगा, तो आपका हो जाएगा एक सौ बीस हो जाएगा एलसीएम। ए और बी की क्षमता कितनी हो जाएगी, तो ये कितनी हो जाएगी, एक सौ बीस बट्टे बीस मतलब छह। बी प्लस सी की क्षमता कितनी हो जाएगी, चार, और सी प्लस ए की क्षमता कितनी हो जाएगी, पांच। ठीक है, अब आपको निकालना है बी प्लस सी की अलग अलग क्षमता। देखिए तीनों की क्षमता कितनी हो जाएगी, A plus B plus C की तीनों को जोड़ दो से डिवाइड कर लेंगे, मतलब A plus B plus C की क्षमता कितनी हो जाएगी, देखिए तो ये कितना हो जाएगा आपका दस पाँच पंद्रह, पंद्रह बट्टे दो, पंद्रह बट्टे दो हो जाएगा ए प्लस बी की, A plus B plus C की क्षमता। हमें क्या निकालना है, आपको निकालना है बी और सी की अलग अलग क्षमता। सबसे पहले देखिए अगर ए बी को माइनस कर लेंगे तो यहाँ सी की क्षमता आ जाएगी, तो सी की क्षमता हो जाएगी आपकी पंद्रह बट्टे दो माइनस छह, मतलब पंद्रह माइनस बारह बट्टे दो, मतलब तीन बट्टे दो हो जाएगा सी की क्षमता। अब निकालना है आपको बी की क्षमता, बी की क्षमता कितनी हो जाएगी, सी ए को कर लीजिए माइनस, बी की क्षमता कितनी हो जाएगी आपका, तो चार बी इसको माइनस कर लेना है आपको ये पांच को, तो पंद्रह बट्टे दो माइनस पांच मतलब पांच बट्टे दो। अब निकालना है आपको बी और सी अलग अलग कितने दिन में काम, अगर पूरा काम 120 यूनिट है, सी की क्षमता कितनी है तीन बट्टे दो, तो इसको डिवाइड कीजिए तीन और दो चल जाएगा ऊपर, मतलब होगा चालीस दूनी अस्सी, मतलब अस्सी दिन में क्या होगा बी काम को कंप्लीट करेगा। उसके बाद देखिए सी कितने दिन में करेगा, इसको पांच बट्टे दो कर लीजिए, कितना होगा चौबीस दूनी अड़तालीस दिन में, सी अड़तालीस दिन में और बी क्या होगा अस्सी दिन में काम को कंप्लीट करेगा। ऑप्शन नंबर तीन आपका करेक्ट है। देखिए अगले सवाल में कहा गया है जोई और मिनती के कंचों की संख्या का अनुपात क्या है, पांच अनुपात आठ है, जबकि जैकेब और मिनती कंचों की संख्या का अनुपात कितना सात अनुपात बारह, तो जोई और जैकेब के कंचों के अनुपात आपको निकालना है। देखिए जोई है और मिनती है, इसके कंचों की संख्या का अनुपात कितना है पांच अनुपात आठ। आगे कहा गया जैकोब, हम जे से जोड़कर जैकोब को, जैकोब और क्या है मिनती, इनके कंचों की संख्या का अनुपात कितना है सात अनुपात बारह। ठीक है, तो अब देखिए सभी को लिए क्या करेंगे, तीनों को कंबाइन करेंगे। देखिए यहाँ पर क्या है, मिनती की कंचों की संख्या कितनी है बारह, यहाँ पर मिनती की संख्या कितनी है, सॉरी यहाँ पर आठ है, यहाँ पर बारह है, दोनों को क्या करेंगे हम इक्वल करने की कोशिश करेंगे। इक्वल कैसे होगा, देखिए दोनों का एलसीएम कितना होगा चौबीस, इसको कर लीजिए आप तीन से मल्टीप्लाई, इसको कर लीजिए आप दो से। देखिए तो मिनती की यहाँ पर कितना होगा चौबीस, यहाँ पर कितना जाएगा चौबीस। तो देखिए जॉय जोई को जे वाई लिखे हैं, जोई मिनती और जैकब के बीच का अनुपात कितने, देखिए तीन से मल्टीप्लाई करेंगे कितना होगा पंद्रह अनुपात चौबीस, और ये कितना जाएगा सात, जैकब का हो जाएगा आपका सात। तो चौबीस पंद्रह चौबीस और सात का रेशियो हमें निकालना है जोई और जैकोब। तो जोई के लिए कितना है पंद्रह, जैकब के लिए कितना है आपका, सॉरी दो से मल्टीप्लाई यहाँ भी आपको हो जाएगा दो, मतलब ये आपका हो जाएगा चौदह हो जाएगा, दो से यहाँ भी मल्टीप्लाई करना है चौदह हो जाएगा ये, मतलब पंद्रह अनुपात चौदह ऑप्शन नंबर आपका तीन दिया है, ऑप्शन नंबर तीन आपका करेक्ट होगा। देखिए कहा गया है एक वॉशिंग मशीन का विक्रय मूल्य उसके क्रय मूल्य का एक पूर्णांक एक बटे तीन है, तो लाभ प्रतिशत निकालना है। मतलब सेलिंग प्राइस क्या है, उसके क्रय मूल्य का चार बट्टे तीन है, मतलब हम कहें अगर सीपी सेलिंग प्राइस बट्टे सॉरी कॉस्ट प्राइस बट्टे सेलिंग प्राइस, ये कितना जाएगा आपका तीन बट्टे चार, मतलब तीन रुपये के सामान को चार रुपये में बेचा जाता है, तो लाभ प्रतिशत निकालना है। मतलब तीन रुपया सीपी है, लाभ कितना होगा एक रुपया का इंटू हंड्रेड कर लीजिए, लाभ प्रतिशत आ जाएगा आपको, मतलब तैंतीस पूर्णांक एक बट्टे तीन आपका ऑप्शन नंबर दो में दिया हुआ है। देखिए कहा एक ट्रेन ने 140 मीटर लंबे प्लेटफॉर्म को 15 सेकंड में और 180 मीटर लंबे प्लेटफॉर्म को 17 सेकंड में पार कर लिया, ट्रेन की रफ्तार आपको बताना है। मान लीजिए देखिए ट्रेन की लंबाई अगर एल है तो एल प्लस एक सौ चालीस कुल डिस्टेंस हो जाएगा, डिस्टेंस बट्टे टाइम, पंद्रह सेकंड में पार करता तो ये हो जाएगा आपका स्पीड। सेकंड प्लेटफॉर्म को भी ऐसे ही करना है। देखिए तो ट्रेन की लंबाई एल है, सेकंड प्लेटफॉर्म की लंबाई कितनी है 180, इसको पार करता है सत्रह सेकंड में, दोनों का स्पीड बराबर कर लेना है। अब इसको सॉल्व किए, यहाँ से ट्रेन की लंबाई आ जाएगी सत्रह एल माइनस पंद्रह एल कितना हो जाएगा आपका two L is equal to ये जाएगा कितना एक सौ अस्सी इंटू पंद्रह मतलब नब्बे इंटू तीस सत्ताईस सौ।
माइनस सत्रह इंटू चौदह, देखिए सत्रह चौका अड़सठ, सत्रह चौका सत्रह चौका अड़सठ और सत्रह छः तेईस, तेईस सौ अस्सी। टू का वैल्यू कितना आएगा, एल का वैल्यू कितना जाएगा, देखिए माइनस किए कितना होगा चौबीस सौ माइनस ये हो जाएगा बीस, तीन सौ, तीन सौ बीस हो जाएगा आपका टू एल का वैल्यू। तो एल का वैल्यू कितना जाएगा, दो से इसको डिवाइड कर लीजिए, मतलब हो जाएगा आपका सोलह, एक सौ साठ। ट्रेन की लंबाई एक सौ साठ हो जाएगा। अब देखिए ट्रेन का लंबाई कितना, सॉरी प्लेटफॉर्म की लंबाई कितना हो जाएगा, एक सौ साठ प्लस एक सौ चालीस, टोटल डिस्टेंस हो जाएगा। इसको पार कितने करता है पंद्रह सेकंड में, यही आपका हो जाएगा मीटर प्रति सेकंड में, मतलब, मतलब ये हो जाएगा आपका तीन सौ, तीन सौ बट्टे पंद्रह, तीन सौ बट्टे पंद्रह कितना हो जाएगा बीस मीटर प्रति सेकंड, क्या जाएगा ट्रेन की स्पीड हो जाएगा। लेकिन आपका आंसर दिया है किलोमीटर प्रति घंटे में, इसको क्या करना पड़ेगा किलोमीटर प्रति घंटे में चेंज करने के लिए अठारह बट्टे पाँच से मल्टीप्लाई, तो पाँच चौका बीस मतलब अठारह चौका बहत्तर, जो कि ऑप्शन नंबर चार में दिया है, बहत्तर किलोमीटर प्रति घंटा क्या होगा ट्रेन की स्पीड होगी। देखिए कहा गया है एक पंखा चार प्रतिशत की हानि पर छत्तीस सौ में बेचा जाता है, यदि उसे चौबीस सौ में बेचा जाता तो कितना लाभ या हानि होता वो आपको बताना है। मतलब छत्तीस सौ में बेचता है तो क्या है चार प्रतिशत का लॉस होता है, मतलब हम कह दें छियानवे परसेंट का वैल्यू कितना जाएगा छत्तीस सौ। तो कहा गया है अगर बयालीस सौ में बेचा जाता है तो लाभ कितना होगा या हानि होगा वो आपको निकालना है। सबसे पहले देखिए इसको हंड्रेड परसेंट निकालेंगे, मतलब आपका कॉस्ट प्लस आ जाएगा। छह से काटिए सोलह छक्का छियानवे इज इक्वल टू कितना जाएगा छः छः छत्तीस। इसको आप काट लीजिए, चार से काटिए, चार परसेंट का वैल्यू कितना जाएगा एक सौ पचास, मतलब अब हम इसको हंड्रेड परसेंट निकाल सकते हैं, मतलब पच्चीस इंटू पच्चीस कर करके, मतलब हंड्रेड परसेंट का वैल्यू कितना जाएगा आपका, तो पंद्रह पच्चीस पचहत्तर का पाँच, पंद्रह दूनी तीस, सात सैंतीस, सैंतीस सौ पचास का जाएगा इसका कॉस्ट प्राइस हो जाएगा। अगर हम इसको बयालीस सौ में बेचेंगे तो कितने का प्रॉफिट होगा, प्रॉफिट कितने का हो जाएगा, तो बयालीस सौ माइनस सैंतीस सौ पचास, मतलब चार सौ पचास, चार सौ परसेंट प्रॉफिट हुआ। कितने परसेंट प्रॉफिट हुआ वो आपको निकालना है। तो कितने परसेंट हुआ कैसे निकालेंगे, मतलब प्रॉफिट बट्टे कॉस्ट प्राइस इंटू हंड्रेड, चार सौ पचास बट्टे सैंतीस सौ पचास डिवाइड इंटू हंड्रेड कर लेना है। देखिए जीरो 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 कैंसिल, नौ से कटता है बारह तीन पंद्रह, पाँच से पहले काट लेते हैं। देखिए नौ पाँच पैंतालीस, पाँच सात पाँच पैंतीस और पैंतीस पाँच पच्चीस। देखिए पच्चीस जाकर पच्चीस दिया कितना जाएगा पचहत्तर, पच्चीस चौका सौ और तीन तिया नौ, मतलब तीन इंटू चार कितना जाएगा ट्वेल्व परसेंट प्रॉफिट होगा। नेक्स्ट वाले में देखिए कहा गया है कुछ आंकड़े के पंद्रह परीक्षणों का योग कितना दे दिया है चार सौ तैंतीस प्लस एक्स दिया है। यदि आंकड़ों का मध्य एक्स है तो एक्स का मान कितना होगा। देखिए पंद्रह परीक्षण का योग अगर चार सौ चौंतीस प्लस एक्स है, जिसका कहे माध्य निकालना मतलब एवरेज निकालना हो कितना होगा चार सौ चौंतीस प्लस एक्स बट्टे परीक्षणों की संख्या कितना है पंद्रह इज इक्वल टू, ये माध्य आपको पंद्रह परीक्षणों का योग इतना दिया, मध्य क्या है x है, तो x का मान आपको निकालना है। आंकड़ों का मान x दिया हुआ है, तो अब यहाँ सॉल्व कीजिए। देखिए कितना हो जाएगा फिफ्टीन एक्स माइनस यानी फोर्टीन एक्स का वैल्यू आपको कितना हो जाएगा चार सौ चौंतीस। तो x का वैल्यू कितना हो जाएगा, चौदह से काट लीजिए, चौतिया बयालीस, चौदह एकम चौदह, मतलब क्या जाएगा x वैल्यू आपका आ जाएगा इकतीस, जो कि ऑप्शन नंबर चार में दिया है। ऑप्शन नंबर चार आपका करेक्ट होगा। देखिए अगले साल में कहा गया है सिम्स पांच हजार की धनराशि चक्रवृद्धि ब्याज की दस प्रतिशत वार्षिक दर पर निवेश करता है। एन वर्षों के बाद सिम्स को सोलह सौ पचपन और प्राप्त होते हैं, तो एन का मान ज्ञात करना है। मतलब कोई भी पर्सन क्या है पांच हजार रुपया इन्वेस्ट करता है कितने पर, दस प्रतिशत कंपाउंड इंटरेस्ट के साथ। तो कहा गया है एन ईयर के बाद वह सोलह सौ पचपन और रिसीव करता है, मतलब सोलह सौ पचपन क्या जाएगा आपका यहाँ पर इंटरेस्ट दिया हुआ है। तो क्या करना है आपको, ईयर कितने ईयर के लिए इन्वेस्ट किया वो आपको निकालना है। तो आपको फॉर्मूला पता है, उस फॉर्मूला से आप पुट कर लीजिए, आपका आंसर आ जाएगा। ठीक है, तो ये आप कितना पांच हजार प्लस सोलह सौ पचपन, ये कितना जाएगा छह हजार छह सौ पचपन। ठीक, ये जाएगा आपका compound interest plus principal divided by principal कितना जाएगा आपका five thousand is equal to कितना होता है one plus rate of interest बटे हंड्रेड का पावर एन। उससे आपका रेट ऑफ इंटरेस्ट कितना दिया दस ग्यारह बटे दस का पावर एन आप डायरेक्ट लिख सकते हैं, इज इक्वल टू इतना दिया हुआ। आप देखिए काटिए, सबसे पहले पांच से कटेगा तो ग्यारह पाँच हो जाएगा, सॉरी पाँच से कटेगा तो आपका हो जाएगा ये बारह तेरह पाँच पैंसठ, पाँच या पंद्रह पाँच एकम पाँच, ये कितना जाएगा आपका एक हजार, मतलब ये जाएगा आपका ग्यारह तेरह से इकतीस बट्टे एक हजार, मतलब इसको लिख सकते हैं ग्यारह बट्टे दस का पावर क्यूब, मतलब एन का वैल्यू आपको कितना जाएगा थ्री ईयर आ जाएगा, जो कि ऑप्शन नंबर दो में दिया हुआ है। देखिए कहा गया है यदि संख्या x three four five one तीन से विभाज्य है तो x एक अंक है, तो x के सभी संभव मानों का योग क्या हो सकता है वो आपको बताना है। देखिए कोई भी संख्या अगर तीन से विभाज्य है इसका मतलब क्या होगा, उसका योग तीन से विभाज्य होना चाहिए, मतलब उसके डिजिट का योग तीन से विभाजित होना चाहिए। मतलब संख्या देखिए x है प्लस इसको ऐसे कर लीजिए तीन प्लस चार प्लस पांच प्लस एक, देखिए सभी को जोड़िए कितना जाएगा x प्लस सात पांच बारह एक तेरह। अब देखिए तेरह में इस संख्या को क्या क्या रखें कि यह संख्या क्या होगा तीन का फैक्टर आ जाए, मतलब अगर हम यहाँ पर दो रखेंगे तो पंद्रह आ जाएगा, पंद्रह तीन से विभाजित है। उसके बाद x के स्थान पर हम पांच रख देंगे तो भी हो जाएगा, पांच के बाद क्या होगा आठ रख सकते हैं, मतलब तीन संख्या पॉसिबल है, दो भी हो सकता है, पांच भी हो सकता है और आठ भी हो सकता है। ठीक है, मतलब देखिए आठ, उसके बाद क्या होगा ग्यारह आएगा, लेकिन क्या है एक ही डिजिट का संख्या एक्स होना चाहिए, तो क्या होगा ग्यारह नहीं होगा, यही तीन नंबर एक्स के लिए पॉसिबल है, इस सभी का योग निकालना है, सभी को दो जोड़ दीजिए, मतलब आठ पांच तेरह दो पंद्रह, ऑप्शन नंबर दो करेक्ट होगा।
कहा गया है दो भिन्न का योग तीन बट्टे चार है, यदि उनमें से एक दो बट्टे तीन है तो अन्य भिन्न क्या होगा? मतलब दो बट्टे तीन प्लस अन्य भिन्न एक्स है, इस दोनों का योग तीन बट्टे चार है तो आपको एक्स का मान निकालना है, मतलब तीन बट्टे चार माइनस दो बट्टे तीन। सिंपल है, एलसीएम हो जाएगा बारह हो जाएगा आपका एलसीएम नौ माइनस आठ मतलब एक, एक बट्टे बारह, ऑप्शन नंबर चार करेक्ट होगा। देखिए कहा गया है बाईस मीटर भुजा वाले एक वर्गाकार पार्क के मध्य दो मीटर चौड़ी सड़कें बनाई गई है जो उसके लंबाई और चौड़ाई के समानांतर है। सौ रुपया प्रति वर्ग मीटर की दर से इस सड़क की बजरी कराने की खर्च कितना आएगा वो आपको बताना है। तो देखिए कहा गया है वर्गाकार पार्क है। देखिए आपको हम थोड़ा फिगर ड्रॉ करके समझाने की कोशिश करते हैं। क्वेश्चन में क्या देखिए एक वर्गाकार पार्क है, इसके बीचों बीच इसके बीचों बीच क्या है कि दो मीटर चौड़ी सड़कें बनाई गई है जो कि उसके लंबाई और चौड़ाई के समानांतर है। इस तरह से आपका दो मीटर दो मार्ग है, दो मीटर लंबी है जो कि इसके माध्य से बनाई गई है। तो इसका आपको सिर्फ ये जो दिया हुआ है आपका सड़क, इस सड़क का एरिया निकालना है। आपको कहा गया इस एरिया पे सौ मीटर प्रति वर्ग की दर से बजरी कराई जानी है तो इसकी लागत कितनी होगी वो आपको बताना है। क्लियर है? तो देखिए आपको यहाँ से इस जो रोड है इसकी चौड़ाई कितनी दे दिया गया है, दो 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 मीटर की दी हुई। आपको पता है वर्ग है पूरा ये, तो इसका लंबाई आपको दे दिया है बाईस मीटर। तो आप इस दोनों सड़क की लंबाई आपको निकाल लीजिए, सिंपल है। तो देखिए ये कितना जाएगा, इस रोड की लंबाई निकालेंगे कितना जाएगा, बाईस इंटू दो, यानी आयताकार में तो बाईस इंटू दो कितना होगा चौवालीस, प्लस इसका भी उतना ही होगा चौवालीस। लेकिन इसी ध्यान रखिएगा ये जो है आपको दोबारा दो बार काउंट हो चुका है, इसको हम लोग एरिया जो वर्ग बनेगा यहाँ पर, ये भी इधर भी दो, इधर भी दो, इधर भी दो, मतलब वर्ग बन रहा है, इसको माइनस कर लेंगे, मतलब चार सेंटीमीटर कर लेंगे माइनस, कितना जाएगा आपका चौरासी वर्ग सेंटीमीटर या फिर वर्ग मीटर जो भी अंश दिया हुआ यूनिट उसमें हो जाएगा। चौरासी वर्ग मीटर क्या हो जाएगा, इसका एरिया आ जाएगा। तो इस पे क्या है सौ मीटर प्रति स्क्वायर फीट स्क्वायर मीटर की दर से बजरी कराने से इसकी लागत कितना होगा, तो चौरासी इंटू एक सौ मतलब चौरासी सौ, ऑप्शन नंबर दो आपका करेक्ट होगा। रघु का टैंकर एक जलाशय को चार घंटे में भर सकता है। जलाशय आधा भरने के बाद इसी तरह के तीन और टैंक खोल दिए जाते हैं, तो जलाशय को पूर्णतः भरने के लिए कुल कितना समय लगेगा ये आपको बताना है। तो देखिए रघु का एक टैंकर है, टैंकर मान लेते हैं टी है, यह क्या है चालीस घंटे चार घंटे में टैंक को खाली टैंक को भर देता है। तो अगर टैंक की क्षमता अगर हम लोग अपने मन से इसके फैक्टर में मान लेते हैं चालीस यूनिट का है, तो टैंकर की क्षमता कितनी हो जाएगी, दस यूनिट प्रति घंटे क्या होगा टैंक को भरता होगा। सवाल में कहा गया जलाशय आधा भरने के बाद, मतलब आधा भरने में चार घंटे में पूरा भरता, आधा घंटे में कितना समय लगेगा, दो घंटा लगेगा। ठीक है, तीन और इसी तरह के टैंकर हैं, मतलब एक टैंकर तो टी है जो कि दस घंटे दस यूनिट प्रति घंटे भरता है, तो तीन और मतलब चार टैंकर क्या हो जाएगा दस यूनिट प्रति घंटे के रफ्तार से भरेगा, मतलब एक घंटे में चालीस यूनिट टैंक को भरता है। लेकिन आधा भरने के बाद मतलब सिर्फ बीस यूनिट टैंक की क्षमता है, तो इसको कितना घंटे में भरेगा, तो देखिए बीस बटे कर लीजिए चालीस, मतलब आधा घंटे में टैंक को भर देगा, मतलब दो घंटे पहले चला और आधा घंटे टैंक को एक चार इस तरह के चार टैंक मिलकर के आधा घंटे में भर देगा, मतलब दो घंटा प्लस आधा घंटा टैंक को भरने में लगेगा, मतलब ढाई घंटा लगेगा। देखिए Venn diagram shows the distribution of the minerals in the human body. Based on the given data, what is the ratio of calcium to the sodium? देखिए कैल्शियम से सोडियम का रेशियो निकाल, कैल्शियम कितना रेशियो है 40, सोडियम कितना है 8, मतलब पाँच बट्टे एक, पाँच रेशियो एक होगा, पाँच रेशियो एक, ऑप्शन नंबर एक में दिया हुआ है, ऑप्शन नंबर एक आपका करेक्ट होगा। किसी द्विघात समीकरण के दो मूल x is equal to दो बट्टे तीन है और x is equal to minus एक बट्टे दो है, तो इसको आपको कहा गया है इक्वेशन के फॉर्म में आपको लिखना है। तो देखिए जब कभी भी रूट दिया हुआ है इसको इक्वेशन के फॉर्म में लिखने के लिए अगर x is equal to alpha दिया है और x is equal to दो रूट दिया है बीटा दिया हुआ है, तो कैसे होगा इसको फैक्टर फॉर्म कैसे लिखते हैं, तो x minus alpha into x minus x minus होगा दोनों जगह, बीटा इज इक्वल टू जीरो के बराबर कर लेते हैं। सिंपल है। तो देखिए इसके इसमें क्या जाएगा, तो x माइनस दो बट्टे तीन इंटू एक्स, यहाँ पर ऑलरेडी माइनस तो माइनस माइनस प्लस हो जाएगा, एक बट्टे दो इज इक्वल टू हो जाएगा जीरो के बराबर। देखिए इसको एलसीएम लीजिए कितना होगा, three x minus two, three x minus two वाला आंसर होगा। तो देखिए कौन कौन सा नहीं हो रहा है ऑप्शन एलिमिनेट हो जाएगा आपका x minus three x minus two, तो ये आपका हो जाएगा प्लस वाला दोनों हो जाएगा आपका एलिमिनेट। क्लियर है। उसका देखिए two x plus one, two x plus one होगा तो टू एक्स प्लस वन जो कि ऑप्शन नंबर तीन में दिया, ऑप्शन नंबर तीन आपका करेक्ट होगा। देखिए नेक्स्ट सवाल में कहा गया है एक दस भुज मतलब हेन डेकागोन में विकर्णों की संख्या कितनी होती है। आप सबसे पहले देखिए पॉलीगॉन्स दिया हुआ और उसको कहा गया है आपको डायगोनल की संख्या बताना। ये हेन डेकागोन का मतलब कितने साइड होंगे, तो इसमें क्या जाएगा ग्यारह साइड होंगे। ग्यारह साइड वाले पॉलीगॉन्स का आपको विकर्णों की संख्या बताना है। तो क्या फॉर्मूला होता है, एन इंटू मतलब number of side into n minus three divided by two is equal to कितना जाएगा आपका, देखिए तो कितना होगा ग्यारह इंटू आठ बट्टे दो मतलब चौवालीस, चौवालीस का जाएगा विकर्णों की संख्या, ऑप्शन नंबर चार होगा, एक आपका गलत दिया हुआ है। देखिए अगले सवाल में अब देखिए मैथ का सवाल कंप्लीट हो जाएगा, अब हम reasoning के सवालों को सॉल्व करेंगे। तो कहा गया एज्यूमिंग दैट जिसमें दिया होगा नंबर क्वेश्चन मार्क के स्थान पे आपको बताना है क्या होगा। तो देखिए आप लोग इस तरह के सीरीज को आप खुद से सॉल्व करने की कोशिश कीजिए। देखिए सीरीज का पैटर्न क्या कहता है, तो देखिए आठ है यहाँ पर, यहाँ पर बारह है, आठ है, तो यहाँ पर अस्सी दिया हुआ है, मतलब दो छोटे नंबर को इस्तेमाल करके थर्ड जो बड़ा नंबर होता है उसको निकाला जाता है। तो देखिए कौन सा लॉजिक बैठ रहा है, तो देखिए बारह का स्क्वायर माइनस आठ का स्क्वायर कीजिए, मतलब एक सौ चौवालीस माइनस चौंसठ कीजिए तो आपका अस्सी आ जाता है। इस तरह देखिए सोलह का स्क्वायर माइनस सात कीजिए दो सौ सात आ जाता है। इसी तरह से क्या होगा पच्चीस का स्क्वायर मतलब छह सौ पच्चीस माइनस चार सौ इकतालीस कीजिए, आपको एक सौ चौरासी ऑप्शन नंबर तीन में दिया, ऑप्शन नंबर तीन आपका करेक्ट होगा। देखिए कहा गया है आई को टेन लिखा गया है, एल को थर्टीन लिखा गया है, ओ को सिक्सटीन लिखा गया है, क्वेश्चन मार्क है, एक्स को ट्वेंटी फाइव लिखा गया है। तो इस मिसिंग नंबर स्थान पे दो नंबर मिसिंग है, उसके स्थान पर क्या होगा। देखिए आई दिया है नौ है, फिर यहाँ पर कितना है आपको एल दिया गया है बारह दिया है, तीन जोड़ दिया गया है, फिर पंद्रह वाला नंबर दिया गया ओ तीन जोड़ दिया गया है, मतलब ओ के बाद तीन नंबर जोड़ेंगे मतलब अठारह, मतलब आर आएगा। अब देखिए आर आ जाएगा तो आर के सामने जो नंबर कौन सा होगा, देखिए यहाँ पर दस तीन तेरह तीन सोलह तीन उन्नीस, ऐसे भी एक मान सकते हैं। यहाँ पर देखिए यहाँ पर आई का प्लेस वैल्यू कितना है नौ, तो नौ में एक जोड़ दिया दस, इस अठारह, अठारह प्लस एक उन्नीस हो जाएगा। इस तरह से भी आप लिख सकते हो, मतलब आर उन्नीस वाला ऑप्शन नंबर सिर्फ एक ही दिया, ऑप्शन नंबर चार करेक्ट होगा।
देखिए कहा गया है दिए गए मास का चौदहवां दिन कौन सा होगा, कथन एक और कथन बी के हेल्प से बताना है। देखिए महीने का अंतिम दिन क्या है, सोमवार है, इससे आप बता सकते हैं महीने का अंतिम दिन सॉरी रविवार है, तो चौदहवां दिन कौन सा होगा वो आप नहीं बता सकते हैं। लेकिन कहा गया देखिए ऑप्शन नंबर दो में मास का चौथा शनिवार, चौथा शनिवार क्या है, ट्वेंटी पच्चीसवां है, मतलब ट्वेंटी फिफ्थ डे है। ट्वेंटी फिफ्थ डे क्या होगा, मास का चौथा क्या है, शनिवार है, चौदहवां दिन आप इस, इस तरह से निकाल सकते हैं। कैसे आएगा देखिए इसमें से आप कहें अठारहवां दिन कौन सा होगा तो शनिवार ही होगा। शनिवार में चार दिन माइनस कर लीजिए, आपको चौदहवां दिन मास का आ जाएगा। मतलब ऑप्शन नंबर जो कथन क्या है सिर्फ दो आंसर देने के लिए पर्याप्त है, एक नहीं अपर्याप्त है। देखिए select the option that is different from the remaining three alternative, मतलब दो तीन से अलग है, चौथा ऑप्शन वो आपको बताना है। देखिए पैटर्न क्या है, एक्स वाई जेड, फिर क्या है डब्ल्यू, मतलब एक्स से पहले वाले नंबर, जी एच आई, जी से पहले वाले number F, M N O, M से पहले वाले नंबर एल, मतलब एल एम एन ओ। इसे देखिए पी ओ एन दिया है, ये भी गलत होगा। देखिए ये तो आपको सबसे अलग है, मतलब ऑप्शन नंबर चार आपका करेक्ट है। देखिए मिरर इमेज आपको इसको बताना है, इसका मिरर इमेज क्या होगा। सबसे पहले देखिए मिरर इमेज सबसे पहले क्या करना होता है आपको ऑप्शन एलिमिनेट किए। देखिए तो ये वाले पार्ट नीचे है तो हमेशा नीचे ही रहेगा मिरर इमेज में। देखिए option number B, option number C आपका हो जाएगा एलिमिनेट। देखिए ये वाला पार्ट अब देखिए राउंड फिगर में ये जो दिया हुआ है ये वाला पार्ट क्या है, ऊपर है, तो देखिए ये ऊपर है ए में है, लेकिन डी में देखिए सीधे नीचे दे दिया, तो रिवर्स ये भी आपका एलिमिनेट हो जाएगा, ऑप्शन नंबर आपका दो करेक्ट हो जाता है। देखिए कहा गया है तार्किक सवाल है, कोई लड़की कूद नहीं सकती और कुछ लड़कियां तैराक है, निष्कर्ष में दिया है पुरुष तैराक कूद सकते हैं, तो ये इससे कोई तात्पर्य नहीं रखता है कथन से। कुछ तैराक कूद सकते हैं, ये भी कथन से कोई भी तात्पर्य नहीं रखता है, मतलब तो एक और नहीं। Nitin ranks twenty third from the top in a class of forty two, what is the rank from the last. Last से क्या गया नितिन का रैंक, मतलब ट्वेंटी थर्ड है किससे, टॉप से, और बॉटम से क्या रैंक होगा वो आपको बताना है। देखिए क्या करना है, बयालीस माइनस तेईस कर लीजिए, प्लस इसमें एक कर लीजिए, आपका आंसर आ जाएगा। ठीक है, मतलब बयालीस माइनस तेईस कितना जाएगा आपका, उन्नीस प्लस एक मतलब आपका आ जाएगा बीस, मतलब बीसवां रैंक नितिन का बॉटम से है यानी लास्ट से है। देखिए इसमें कहा गया ग्रुपिंग करना है आपको, तो ग्रुपिंग करके बताइए कौन सा आपका ऑप्शन करेक्ट होगा। तो देखिए सबसे पहले आपको ग्रुपिंग कीजिए, देखिए एक तीन और पांच, एक तीन पांच देखिए क्या है, सभी सर्कल का पार्ट है। ठीक है, एक सेमी सर्कल दो है और एक पूरा सर्कल है, तो एक तीन पांच देखिए बन रहा है, दो छह आठ क्या है, तीनों ट्रायंगल, दो दो छह आठ को कंबाइन कर सकते हैं। इसी तरह से देखिए क्वाड्रेटल है चार सात और नौ, चार सात नौ का पेयर बन जाएगा। देखिए इसमें कहा गया है if the first ten term and last ten term of the given expression are interchange in such a way that the first term is interchange with the last, मतलब आर को एस से and second the second last मतलब बी को एस से इंटरचेंज कर देना है, द थर्ड को थर्ड लास्ट से चेंज करना है, इसी तरह से मतलब दस, दस नंबर को चेंज करना है। तो what will be the fifth from the right in the new arrangement, मतलब राइट से पांचवा, राइट से पांचवा वही होगा जो लेफ्ट से पांचवा होगा, इंटरचेंज करेंगे मतलब देखिए पांचवा लेफ्ट से निकाल सकते हैं, लेफ्ट से पांचवा कौन सा होगा, तो एक दो तीन चार पांच, राइट से पांचवा, लेफ्ट से पांचवा कौन सा हो जाएगा, ई ऑप्शन नंबर आपका चार करेक्ट होगा। समझ गए होंगे। इसमें पूछा क्या गया है, राइट से पांचवा इंटरचेंज करेंगे तो जो राइट में होगा वो लेफ्ट में चल जाएगा, जो लेफ्ट में होगा वो राइट में चल जाएगा। ऑप्शन नंबर चार आपका करेक्ट होगा। देखिए कहा गया है करेक्ट रिप्रेजेंट जो किसको कर रहा है वेन डायग्राम वो आपको बताना है किस ऑप्शन को रिप्रेजेंट कर रहा है। देखिए पहला ऑप्शन में क्या है, मांस खाने वाले जानवर, बाघ और गाय। जितने भी मांस खाने वाले हैं इसको हम ऐसे नोट करेंगे तो मांस खाने वाले के अंदर ही क्या जाएगा आपका बाघ आ जाएगा और गाय क्या है सभी से क्या है अलग है। ठीक है, तो आपका ऑप्शन नंबर एक में इस तरह से पेयर बन रहा है, ऑप्शन नंबर एक आपका करेक्ट होगा। देखिए अगले सवाल में कहा गया है, तार्किक ये भी सवाल है, कहा गया है केवल काम करने और कोई मनोरंजन न करने से जैक सुस्त बन जाता है। मतलब सिर्फ और सिर्फ क्या है, जैक काम करता है, कोई मनोरंजन का काम नहीं करता है, जिस कारण से जैक सुस्त बन जाता है। देखिए काम करना महत्वपूर्ण है, स्टेटमेंट निष्कर्ष में एक में दिया गया जो कि इसका वक्तव्य से कोई भी ताल्लुक नहीं रखता है। अब हमें खेल के लिए काम से समझौता करना पड़ता है, क्या सिर्फ काम ही करता है तो काम करने के कारण खेल से मनोरंजन के काम से समझौता करना पड़ रहा है। निष्कर्ष दो क्या है आपको अनुसरण करता है, इस तरह से ऑप्शन नंबर तीन आपका करेक्ट होगा। देखिए कहा गया है जे यू एम बी इसको क्या है ये लिखा गया है, तो ये किस पैटर्न को फ्लो कर, उस तरह से इस पैटर्न को फ्लो करते हुए यहाँ पर क्या आएगा वो बताएं। देखिए जे यू इसको देखिएगा, देखिए सभी को क्या है रिवर्स ऑर्डर में लिख दिया गया है। देखिए एस के सी यू मतलब इसको इसी को क्या गया है रिवर्स करके यहाँ पर लिखा गया है, इसको आप रिवर्स करके यहाँ पर लिख मतलब के सी ए जे पी, इस तरह से आपको आई एच एस आ जाएगा, जो कि ऑप्शन नंबर दो में दिया हुआ है। देखिए कहा गया है कथन में कहा गया है पी क्यू आर के लिए कोड क्या होगा, वक्तव्य एक और दो के हेल्प से आपको बताना है। तो पी क्यू आर के लिए कोड क्या होगा, देखिए ए बी सी के लिए कोड लिखा गया है इन्होंने बी सी डी, उसके बाद डी ई एफ के लिए क्या लिखा गया है ई एफ जी, तो इसके हेल्प कर सकते हैं पी क्यू आर कोड क्या होगा। देखिए ए बी सी के लिए क्या लिखा गया है, बी सी को कंटिन्यू रखा, उसके बाद नेक्स्ट जो नंबर आएगा उस तरह से उसको इसको देखिए डी एफ को लिखा लिखा ई एफ, ई एफ के बाद जी आएगा। इस इसी पैटर्न के हिसाब से हम पी क्यू आर को लिख सकते हैं क्या, पी क्यू आर का कोड क्या हो सकता है, तो क्यू आर एस। इस तरह से आप स्टेटमेंट एक आपको आंसर देने के लिए पर्याप्त है। स्टेटमेंट दो को देखिए एल एम एन, तो एम एन ओ इस तरह सेम है, तो दो भी क्या है हमारे स्टेटमेंट पर्याप्त है, मतलब या तो ये एक या फिर दो आंसर देने के लिए सफिशिएंट है। ऑप्शन नंबर एक आपका करेक्ट होगा। देखिए कहा गया है कौन सा इसमें ऑड है, देखिए एक दो तीन सभी को देखिएगा दो लाइन दिया हुआ एरो का साइन लगा, सभी का क्या है लेंथ इक्वल है, लेकिन देखिए ऑप्शन नंबर चार में इसका क्या है लेंथ छोटा है, बाकी ये बड़ा है और ये छोटा है। इस तरह से आपका ऑप्शन नंबर चार दूसरे सभी से क्या होगा डिफरेंट है। देखिए इसमें कहा गया ये भी कौन सा करेक्टर क्या है ऑड है। देखिए लेमडा ए और पाई और फाइव है, ठीक है। देखिए फाइव क्या है नंबर है, बाकी के भी सभी के सभी क्या है सिंबल है, तो ऑप्शन नंबर दो करेक्ट होगा, मतलब पांच क्या है इस ग्रुप से अलग है। देखिए इसमें पूछा गया है minimum number of straight line इसमें कितने होंगे। तो सबसे पहले देखिए काउंट कीजिए, इसे काउंट कीजिए एक दो और तीन, इस तरह से इसमें कितने बने तीन।
प्लस देखिए इसको ऐसे काउंट कर लीजिए आप, एक दो तीन चार और ये कितना जाएगा आपका पाँच प्लस पाँच, इस तरह से हो जाएगा आपका आठ। आगे देखिए, आगे काउंट कर सकते हैं हम लोग। देखिए ये आपको एक ऐसे एक ऐसे ये बन रहे हैं, कितने जाएंगे आपका, ये हो जाएंगे आपके दो। अब आप लोग देखिए कितना जाएगा आपका दस। और भी कहीं स्टेटमेंट आपको दिख रहा है जो हम लोगों ने काउंट करना छोड़ दिया है, तो आप देखिए इसको इधर दूसरा एंगल लेते हैं। देखिए ये आपको ये बन रहा है, एक ये है, एक ये है और एक ये है, मतलब इससे क्या होगा एक और चार इसमें और ऐड कर लेंगे, मतलब कितना जाएगा दस चार चौदह मिनिमम स्ट्रेट लाइन की जरूरत है, जो कि ऑप्शन नंबर दो में दिया है। ऑप्शन नंबर दो आपका करेक्ट होगा। देखिए ये भी एक सीरीज बेस्ड सवाल है, चौरासी आठ चौरासी है, चौदह और बारह है, इक्यासी के हेल्प से मतलब बताना है इस तरह से कौन सा पैटर्न को फॉलो कर रहा है, उस क्वेश्चन मार्क के स्थान पर क्या आएगा। तो सबसे पहले देखिए थोड़ा सा दिमाग लगाइएगा आप लोग, तो देखिए चौदह और देखिए छह कितना होता है चौरासी, चौदह इंटू छः चौरासी मतलब बारह को आधा कर लेते हैं तो ठीक है, आप ऐसे बोल देते हैं चौदह इंटू बारह बट्टे दो कितना जाएगा आपका चौरासी आ जाएगा। इसलिए देखिए इसमें अट्ठारह इंटू नौ डिवाइडेड बाय टू इक्यासी आ रहा है, तो देखिए इक्यासी नौ नमा इक्यासी आ रहा है। इस, इसमें क्या जाएगा तो आपको x इंटू ग्यारह बट्टे दो इज इक्वल टू अट्ठासी, मतलब आठ दूनी सोलह, जो कि ऑप्शन नंबर चार में दिया है, ऑप्शन नंबर। देखिए अगला सवाल ब्लड रिलेशन का सवाल है, कहा गया है यदि y जो है x का भाई है, y जो है x का भाई है, अब कहा गया y जो है z का बेटा है, मतलब z का पुत्र क्या है y है, तो z के पिता x के क्या होंगे, z के जो फादर होंगे x के क्या होंगे, तो x के क्या होगा ग्रैंड फादर होंगे, जो कि ऑप्शन नंबर एक में दिया हुआ है। इस तरह से आपके सारे सवाल कंप्लीट हो गए मैथ प्लस रीजनिंग के, इसमें जितने भी सवाल पूछे गए सभी सवालों को हम लोगों ने कंप्लीट करा दिया है। उम्मीद करते हैं आपको यह वीडियो पसंद आया होगा। पसंद आया तो वीडियो को अवश्य लाइक कर दीजिए, चैनल पर नए चैनल को अवश्य सब्सक्राइब कर लीजिए। वीडियो देखने के।